हेलो हेलो, आज के इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं पालक पनीर की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। इस रेसिपी को डिटेल में जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। खौलते हुए पानी में हमने डालना है दो मुट्ठी साफ़ किया हुआ पालक, थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया, फिर डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च, आठ से दस डालनी है लहसुन की कलियाँ, एक छोटे चम्मच डालेंगे चीनी। पालक को अच्छे से ब्लांच्ड करने के बाद आइस्ड कोल्ड वाटर में हमने इसको डालना है। थोड़ी देर के बाद पालक को पानी से बाहर निकालेंगे और पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अभी नेक्स्ट हमने दो बड़े साइज़ का या चार छोटे साइज़ का टमाटर लेंगे, हमने ऐसे कट कर लेना है, इसका हमने प्योरी बनाना है। पालक पनीर जो हम बना रहे हैं वो लहसुनी पालक पनीर है, बहुत ही टेस्टी बनती है ये। तो अभी हमने इसका प्योरी तैयार करने के बाद तीन मीडियम साइज़ के प्याज को चॉप कर लेंगे। जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे दिया हुआ छोटा सा बेल आइकन उसको प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। यहाँ पे 200 ग्राम पनीर लिया है। पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, अच्छे से गर्म हो जाए फिर डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता और चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को हमने मीडियम फ्लेम पे करके ट्रांसपेरेंट होने तक भुनना है। जब ऐसा हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए फिर डालेंगे एक बड़े चम्मच गार्लिक जिंजर का पेस्ट। गैस का फ्लेम हम मीडियम हाई पे करके चार से पाँच मिनट भुनेंगे। उसके बाद ऐड कर देंगे टोमेटो की प्योरी, हल्दी पाउडर एक छोटे चम्मच, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। गैस का फ्लेम मीडियम पे करने के बाद हम मसाले को बहुत अच्छे से भुनेंगे। तब तक भुनेंगे जब तक कि हमारे मसाले से अच्छी खुशबू ना आने लगे। तो हमारा मसाला भुन गया है। पालक का पेस्ट डाल देंगे इसमें। गैस का फ्लेम मीडियम लो पे करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हमें यहाँ पे ऐड करना है एक कप के लगभग पानी। पानी ऐड करेंगे, तेजपत्ता निकाल देंगे और फिर हमने क्या करना है, एक बॉयल आने के बाद पनीर को ऐड कर देना है। पनीर जब ऐड हो जाए फिर हमें यहाँ पे दो से तीन मिनट ढककर इसको हम पकाएंगे मीडियम लो फ्लेम पे। दो तीन मिनट होने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तड़का लगाएंगे अभी हम यहाँ घी में लहसुन को पकाएंगे ब्राउन होने तक। फिर डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च और फिर क्या हमने तड़का लगा देना है। के ऊपर हमने ग्रेट कर देना है थोड़ा सा पनीर को। लहसुनी पालक पनीर की ये रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट, आपको मेरी सारी वीडियोस, मेरी रेसिपीज कैसी लग रही है कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दे। कि फीडबैक का हमेशा से इंतज़ार रहता है तो खूब भर भर के फीडबैक दीजिए। मेरे इंस्टा पेज को भी फॉलो कर दीजिएगा। तो चलिए ऐसी tasty, easy and super delicious recipe के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।